देवाज दिले के नेमावर में हुए जगह ने हत्याकान के मामन में देश भर में तूल पकड़ लिया है और इसी को लेकर आए दिन नेमावर में आदिवासी संगठनों का विरूद प्रदर्शन और चमावडा लगा रहता है साथ ही विभिन राजनेतिक दलों के राजनेत अभी नेमावर पहुच रहे हैं को निंदा करता हूं इस हत्याकान से तीन जीलों का संबध है इस्थानिय पुलिस कैसे जाज कर पाएगी यह विचारनिय पहलू है मैं चाहता हूं कि इस जगन ने हत्याकान की जाज सीवियाई द्वारा होनी चाहिए और फास्ट को फास्ट ट्रेक कोट में मामला चुलाया ज़ाकर निर्भया हत्याकार्ट की तरह आरोपियों को फासी की सदादी जाने चाहिए और पेडित परिवार को निर्भया की तरह न्याय मिलना चाहिए इस मामले में पेडित परिवार को जब तक नियाय नहीं मिलेगा कॉंग्रस उनके साथ खड़ी रहेगी इस अवसर पर पुर्वधाया का केलाश कुर्णल पुर्वधाया का हर्दा आरके दोंगने और मनोच हुलानी, कनोध जनपर अध्याक्ष ओम पटेल, PCC सदस्या, गोतम बंटू गुर्जर, सुनिल यादव, रफीक शेक रत्ना, पाठक नबाब भाई, सहिद अनेक कॉंग्रस के वरिष्ट निद्यवम कारेकरता मौजूद रहे यादव जी ने इस बात को उठाया था, जिनने दोंगन पट भी दी गई उसके बाद यहाँ पे सभी लोगों ने आंदुनन का रूप दिया और फिर उसके बाद जो पुलिस निश्क्री थी वो उसने पूस तलाश की और अपराधियों ने सुईकार कर लिया छे लोगों ने मिलके मारा ऐसा पुलिस का कहना है अब यह भी बड़ी अजीव सी बात है कि पवन जो ललका है वो ही अपने स्कूर्टी पर हर बार अपनी बहन को ले जाता है अपनी ममी की दोस्त को ले जाता है ममता को पिर दूरों बहनों को ले जाता है एक के बाद एक, एक के बाद एक, बारा मई को 11-12 मई की रात को सुरेंड की बर्डे पार्टी होती है उस बर्डे पार्टी में रुपाली खुद रहती है, सुभे 3 बज़े घर लोट के आती है इस सारी बातें मुझे जो जानकारी मिली है मैं तो इतने ही कहना चाहता हूँ इसमें ये भी जानकारी मुझे मिली है कि रुपाली हर्दा में काम करती थी उसने अब पवन्ने वहां के कमरा किराय पे लिया हुआ था और वहीं वो सुरेन भी उसे आके मिलता जुलता था और वहां परोस्तियों ने बताया कि रुपाली ने उसको अपना पती की रूप में प्रश्तुत किया हुआ था इस सारी बातें मुझे जानकारी जो मिली है वो आपके सामने है तीसरा एक लड़का जो की इसमें शामिल था वो खंडवा करेने वाला है इसलिए तीन अलग-अलग जिलोंग में इस अपराद का संबन्ध है देवास जिला, निमावर, हर्दा और खंडवार इसलिए मुझे नहीं लगता कि स्थानी पुलिस इसमें कुछ देख पाएगी क्योंकि स्थानी पुलिस को हर्दा की सीसी टीजी के बारे में भी कोई जानकारी नहीं था पावन जो की अपनी स्कूल्टी पे बिठा बिठा के लेगा जा उसका मोबाइल फोन भी पुलिस ने रिकवर नहीं किया यह पूरा पूरा जो घटना करम बताय जाता है इसमें कैसे कन्विक्शन हो पाएगा मुझे इसमें शंका है कहीं कमजोग केस तो नहीं बनाया जा रहा है इसलिए हम चाते हैं जैसी मांग की गई कि CBI का इंवेस्टिकेशन हो या क्योंकि तीम अलग-अलग जिलोग में घटना हुई है इसलिए स्पेशल इंवेस्टिकेटिव टीम दीजी पुलिस प्रशासन की लगी और निश्पक्षता से इसमें काम हो फास्ट्रेक में काम कोट में किया जाए जिसने से निर्भया कान में लोगों को फासी की सजा जी गई उस पकार से फासी की सजा इन निर्मम हत्यारों के खिलाफ होनी चाहिए और हम जब तक उनको फासी खेजा नहीं हो जाती है हम लोग लड़ाई लड़ते रहेंगे वाइस ओप रैट्स क्लिक हाते गाउं से प्रदीप साहु की बोड़